नमस्कार साथियों, along with all Sumedha Kataria talks की ऊर्जा अपरिमित श्रृंखला की सातवीं कड़ी में आपका स्वागत है। उदारता से साधुवाद देना, स्नेह से सराहना आपका स्वभाव हो सकता है, मेरे लिए ज़हे नसीब है। बहुत बहुत आभार। मेरी दो फ्रेंड्स ने लिखा कि वो स्वीकारती हैं कि शायद वो स्वयं ठीक होना ही नहीं चाह रही थी। नेगेटिविटी हावी थी उन पर, पर अब उनका नज़रिया बदल रहा है। Thanks Maninder and Renu. उनका ये कन्फेशन मुझे झकझोर गया, सोचने पे मजबूर कर गया कि अरे ऐसा तो सचमुच होता है। कोई बीमारी हो या relationship issue, financial health related कोई दबाव हो, हम अक्सर डिनायल मोड में ही तो रहते हैं। अजब सी जिद, रेजिस्टेंस टू चेंज की, एक्सेप्ट ना करने की जिद घर कर लेती है। क्यों? No way, I can't take it, I don't deserve that. हम अस्वीकार करते हैं कठोरता से। हमारी प्रवृत्ति, हमारा स्वभाव रिजिस्ट करता है, नकारता है। ऐसा होता है ना? आज एक्सेप्टेंस, स्वीकार की ही बात करना चाहूंगी, जो हमारे भीतर से ही आता है, जब भी आता है, ना कि कहीं बाहर से। मेरी दोस्त मनीषा के शब्दों में, उलझी रही यूं ही, उलझी रही यूं ही, करती रही तलाश, मुझ में ही तो था निहित मेरे हर प्रश्न का जवाब। स्वीकार, पूर्ण स्वीकार, पूर्ण मनेन स्वीकार। जब सचमुच भीतर ही है स्वीकार का भाव, तो हमें क्यों गुरेज होता है वो सब एक्सेप्ट करने को, जब कुछ ऐसा घटित हो जाता है जिसके लिए हम तैयार नहीं होते। सबसे पहले तो हमें ये लगता है कि हमारे साथ ऐसा हो कैसे गया। अपने इस जीवन में हमने होश में जानबूझकर ऐसा कभी कुछ नहीं किया कि इस तरह की सजा मिले, ऐसी त्रासदी का सामना करना पड़े। ये होते हैं हमारे भाव। कोई भी किसी भी तरह का फेलियर जिसके मूल में कारण के रूप में हम नहीं होते, बाहरी परिस्थितियां, नियति, हमारे किसी करीबी का अनुचित प्रतीत होता व्यवहार हो सकता है, या वक्त का सख्त वार जो झेले नहीं झेला जाता। हमारा अस्वीकार या नॉन एक्सेप्टेंस क्रोध में तब्दील हो जाता है, जो शायद कहीं हेल्पलेसनेस से उपजता है, हमारे असहायपन से उपजता है। जितना हम नकारते हैं, उससे सच के साथ संघर्ष बढ़ने लगता है। रेजिस्टेंस या प्रतिरोध और कठोर हो जाता है, हावी हो जाता है हम पर। सो मच सो हमारी रेजिस्टेंस हमारे अच्छे भले आत्मीयता से भरे स्नेहपूर्ण स्वभाव, अंदरूनी अफेक्शनेट नेचर पे पर्दा डाल देती है। और दुनिया के समक्ष क्या आता है? हमारा डिप्रेशन, हमारे भीतर की हिंसा या इंडिफरेंस, उदासीनता, टोटल एपैथी। साथियों, मन की अस्वीकार वाली स्थिति की बैकग्राउंड में, पृष्ठभूमि में स्वयं पे या किसी के लिए भी पनपता हुआ कोई गुस्सा, क्रोध हिस्सा बन जाता है हमारे अहम का, हमारे वजूद का। नेगेटिविटी को इंटरनलाइज कर लेते हैं हम। परिणामतः हम बहुत ही निम्न स्तर की energies, लो वाइब्रेशंस में रहने लगते हैं, जो तमाम नेगेटिव साइकिक इंप्रेशन से जुड़ी हैं। एक विशियस सर्कल, कुचक्र आरंभ हो जाता है नेगेटिविटी का और हम घिर जाते हैं, असहाय हो जाते हैं। कभी सेल्फ पिटी में चले जाते हैं, विक्टिम मोड में, या स्वयं के दोषारोपण में पड़ जाते हैं, कल्प्रिट महसूस करने लगते हैं। ये नेगेटिविटी का वर्तुल, ये भंवर हमारा दर्द तकलीफ बढ़ाता ही है, कम नहीं कर सकता। और हमें मिर्जा गालिब के कलाम की सार्थकता प्रतीत होने लगती है। जिंदगी क्या, जिंदगी क्या किसी मुफलिस की कबा है जिसमें हर घड़ी दर्द की पैबंद लगे जाते हैं। साथियों, कभी-कभी हमारे मानस को भी फॉर्मेटिंग की, रीसेट की ज़रूरत होती है, क्योंकि over a period of time negativity का वायरस हमारी भीतरी मशीनरी को कुंद चुका होता है और हम वो सब प्रोग्रामिंग अपना असल स्व, अपनी बेसिक नेचर मान लेते हैं और अपने आप को समझा भी चुके होते हैं कि हम ऐसे ही हैं और हम नहीं बदल सकते। जैसे वो ट्रक के पीछे लिखा होता है ना, यूं तो यूं ही चलेगा। साथियों, जैसे सूरज की रोशनी से हर अंधेरा, हर तम उजास में बदल जाता है, वैसे ही एक्सेप्टेंस, सहज स्वीकार हमें नेगेटिव प्रोग्रामिंग के अंधकार से निकाल सकता है। थोड़ा सा अवेयरनेस में आ जाएं हम, अपने आप को तनिक दूर से देखने का हुनर आ जाए हम में, तो स्वीकार की इच्छा, हिम्मत और हौसला भी आ जाता है।
लड़ने की ताकत भी मिल जाती है, समाधान ढूँढने का जज्बा भी आ जाता है। जहाँ चाह है, वहाँ राह भी है। एक्सेप्टेंस हमारे भीतर छिपा हुआ पहला समाधान है, जिससे निकलते हैं और रास्ते। साथियों, स्वीकार या एक्सेप्टेंस का अर्थ ये नहीं है कि सब सही गलत का स्वीकार। ना ही एक्सेप्टेंस का मतलब है हार मान लेना या सहन करना, टॉलरेट करना। वो हम कहते हैं ना वॉट एवर, जिस भाव से कहते हैं वो नहीं है acceptance. Acceptance is not a wishy washy passive way. Acceptance का अर्थ ये भी नहीं कि जो पसंद नहीं उसे पसंद किया जाए या अप्रूव किया जाए। पंजाबी में कहते हैं ना, टिग्गे टाके मान लेना, वो नहीं है एक्सेप्टेंस। स्वीकार या एक्सेप्टेंस एक सजग, जागृत, खुली आँखों से और खुले मन से की गई संवेदनशील चॉइस है। रेजिस्टेंस को त्यजा जाता है इसमें और सच को स्वीकारा जाता है। Not for a wrong reason but for the right reason. Acceptance है भूतकाल या भविष्य की चिंता छोड़ के जो वर्तमान में सच है उसके साथ जीना। Acceptance means inculcation of negative capability, जो जॉन कीट्स के अनुसार है ability of being in uncertainties, mysteries, doubts, without any irritable reaching after fact and reason. यानी बिना उधेड़ बुन के अनिश्चितताओं, असमंजस के साथ जीने के हुनर का नाम है एक्सेप्टेंस। एक प्रेयर है ना, God grant me serenity to accept the things I can not change, courage to change the things I can, wisdom to know the difference. तकलीफ, दर्द, बीमारी, हार जो हम बदल नहीं सकते, अगर हम स्वीकार लेते हैं, एक्सेप्ट कर लेते हैं, तो वो हमारे अंदरूनी एनवायरनमेंट का हिस्सा बन जाता है, हमारे अधिकार क्षेत्र का हिस्सा, जहाँ से लेट गो करना आसान है। आत्मिक स्तर पर स्नेह से, प्यार से तकलीफों को डिसॉल्व करना, ट्रांसम्यूट करना, किसी पॉजिटिव ढंग में सेवा सुमिरन में परिवर्तित करना सहज संभव हो जाता है। साथियों, जब हम खुले मन से एक्सेप्ट करते हैं, स्वीकार करते हैं, तो ये विश्वास भी पनपने लगता है कि कुछ है हायर energies जैसा जो हमें गाइड करता है, हमारे गुड एंजल की तरह मार्गदर्शन करता है।
और एक्सेप्टेंस के साथ अगर फॉरगिवनेस या क्षमाशीलता मिल जाए तो energies ऑफ हाईएस्ट लेवल हो जाती हैं। ऐसे में सहज हो जाता है ढीला छोड़ देना, जो हो सो हो। अब सौंप दिया इस जीवन का सब भार तुम्हारे हाथों में, अब जीत तुम्हारे हाथों में और हार तुम्हारे हाथों में। मुझे ऐसा लगता है साथियों कि स्वीकार के साथ शुरू होता है अध्यात्म का असल रास्ता। एक्सेप्टेंस पहला कदम है जिससे प्रशस्त होता है शरणागति का मार्ग। जैसे ही रोशनी में रहने की आदत होने लगती है, कौन अंधेरे में लौटना चाहता है। साथियों, जो भी करें, रिजिस्ट नेगेटिविटी को या एक्सेप्ट पॉजिटिविटी को, आपकी खुशी हो उसमें और ये जज्बा बना रहे कि हर खुशी पे पूरा हक है हमारा। और यकीन मानिए, हर खुशी हमारे खैर मकदम को बेताब है, हम चाहें तो सही। अपने कमेंट्स से ज़रूर अवगत करवाइएगा। जल्द ही फिर मिलेंगे। जय हिंद।